भाई ये ऑस्ट्रेलियन टीम हमें कुछ समझती नहीं है यार। हमने इतनी अच्छी फाइट की है पहले ओडीआई में, हम ऑलमोस्ट जीते हुए थे। अब हम ऑस्ट्रेलिया को सीरीज हराने के हमें सपने जाग गए कि भाई अगर
पांच प्लेयर जो टेस्ट खेलेंगे अगेंस्ट इंडिया वो आखिरी वनडे नहीं खेलेंगे। तीनों फास्ट बॉलर हेजलवुड, मिचेल स्टार्क और कमिंस और लबोशेन और स्मिथ।
ऑस्ट्रेलिया पाकिस्तान को इतना हल्का समझ रहा है या उनको अपने नौजवान क्रिकेटर्स पर भरोसा है या पाकिस्तान के साथ ये मजाक चलता है। उन्होंने वनडे सीरीज़ में जो खिलाड़ी शामिल थे उनमें से पांच मजीद चेंज कर रहे हैं। वो अनाउंस कर दिया ऑफिशियली अनाउंस के तीसरे वनडे मैच के लिए ये पांच खिलाड़ी नहीं होंगे। वजह उन्होंने बताई है कि हमने भारत के खिलाफ जो बॉर्डर गावस्कर सीरीज़ खेलनी है इसलिए हम उनकी तैयारी में हैं और हम नहीं खेलेंगे।
रिजवान एंड कंपनी के लिए इससे बड़ी अपॉर्चुनिटी नहीं है। जब पैट कमिंस, जब ऑस्ट्रेलिया के main fast bowler Mitchell Starc, जब ऑस्ट्रेलिया के main fast bowler Josh Hazlewood, जब main batsman Steve Smith, Marnus Labuschagne जैसे बड़े खिलाड़ी वर्सेस पाकिस्तान तीसरे ओडीआई में नहीं होंगे तो।
जैसे ही एडिलेड लैंड किया तो ये ऐलान कर दिया गया कि कल पाकिस्तान क्रिकेट टीम एडिलेड के अंदर ट्रेनिंग करेगी।
अब वो बॉर्डर गावस्कर सीरीज़ को इतना सीरियस ले रहे हैं और जो सीरीज़ खेल रहे हैं उसको इतना वो हल्का ले रहे हैं। उन्होंने कहा यार पाकिस्तान की टीम में ये बच्चे डालो, बच्चे डाल दिए उन्होंने।
फाइट कर सकते हैं तो हम ऑस्ट्रेलिया को सीरीज भी हरा सकते हैं। उधर आप ऑस्ट्रेलिया को देखो, वो हमें गप में लेके पांच मेन अपने प्लेयर्स उन्होंने निकाल दिए हैं यार। मतलब ये क्या है यार, हम मेरे घर पे भी भेजते हैं तो बीसीडी टीम भेजते हैं, हर एक का यही तमाशा है। अब हम उनके घर में गए, भाई champion trophy का साल है, हमारे साथ पूरी अच्छी तरह सीरीज है, आप खेलो ताकि आपको हम टफ टाइम दे रहे हैं, और आप बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी का बहाना बना के अपने पांच मेन प्लेयर्स को आप रेस्ट दे रहे हो। मतलब अब तीसरे ओडीआई में Pat Cummins, Hazlewood, Wood, Starc, Labuschagne और स्टीव स्मिथ ये नहीं होंगे और इंग्लिश कप्तान होगा। मतलब अब हमारी फुल फ्लैश साइड ये इंग्लिश की जो है साइड से सामने खेलेगी और आपने डाल के इनको दिया वो स्पेंसर जॉनसन और फिलिपी। मतलब कमाल है यार, आप इतना हल्के में ले रहे हो पाकिस्तान को। देखो बात सारी साफ है, हमारी पास्ट में हरकतें इसी तरह की हैं, जब हम अगली टीम की जाके अच्छी खासी बजाएंगे तो वो कभी भी हमारे साथ बीसीडी टीम नहीं खिलाएंगे। इसमें हमारा ही कसूर है, जब अगली टीमों की बीसीडी टीम आके घर में हमें हरा के चली जाए तो हमारा गिला बनता नहीं है कि आप क्यों बीसीडी टीम बनाओगे। ऐसा ही होता है, अगर हम उनको शिकस्त देंगे तो हमें ए टीम से भी खिलाएंगे। बट ऑस्ट्रेलिया की बेवकूफ़ी देखो, आप बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी खेल रहे हो इंडिया के साथ, जिसका बीस पच्चीस को पहला मैच है, आज छह तारीख है, आपको शाहीन शाह अफरीदी, हारिस रऊफ, हसनैन, नसीम शाह ये अच्छी प्रैक्टिस देंगे या रेस्ट करना अच्छी प्रैक्टिस देगा। मतलब ये क्लियरली बेवकूफ़ी है यार कि आप इनको निकाल दो। और सेम लाइक आप बॉलर को देख लो, मुझे बताओ बाबर आजम को हेजलवुड खेलेगा, रिजवान है, बाकी कमरान गुलाम है, बाकी प्लेयर है पाकिस्तान के, तो भाई आप वनडे खेलोगे तभी आप टेस्ट की फॉर्म में आओगे ना। हेजलवुड अभी दूसरे ओडीआई के लिए फ्री है तो वो दूसरा ही खेलेगा, तीसरे से फिर वो बाहर है। मतलब ये प्योरली मैं इस वजह से नहीं कह रहा, ए, मुझे दुख हो रहा है कि भाई हम पैट कमिंस और स्टार्क और इन साइड के सामने खेलते हैं, उसको हराते हैं तो उसका एक और कॉन्फिडेंस होता है, एक और मज़ा होता है। बट ये जो आपने बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी को लेकर चबल मारी है ना, ये मुझे ऑस्ट्रेलिया की बिल्कुल भी नहीं समझ आई। और छोड़ो, ऑस्ट्रेलिया ने जो करना था कर दिया। रिजवान
साथ खेलें आप।
वो पांच तो नहीं होंगे। तो ये मैच अगर पाकिस्तान जीत जाता है तो फिर बहुत ज़्यादा चांस हो जाएगा सीरीज़ जीतने का।
उनका मेन कंसर्न है कि भारत के खिलाफ बॉर्डर गावस्कर सीरीज़ हमने खेलनी है, वो हमने कैसे जीतनी है, इसलिए सारा तैयारी उधर की तरफ जाएगी। तो पाकिस्तान के बॉलिंग अटैक को खेलना क्या उनकी बॉर्डर गावस्कर सीरीज़ की तैयारी नहीं है? मतलब नसीम, शाहीन, हारिस, हसनैन, आमिर जमाल, ये हमारे पांच अहम बॉलर हैं यार।
मेरे ख्याल से आसानी आ गई ऑस्ट्रेलिया में मैनेज करना। आप ये नारा लगा देंगे कि पहले कौन सा जीत के आए हैं, तो फिर आप कभी बेहतर नहीं कर सकते।
कल अनाउंस किया था पाकिस्तान टीम मैनेजमेंट ने कि पाकिस्तान क्रिकेट टीम अपनी तैयारियों का आगाज़ जो है वो वक्त ज़ाया किया बिना शुरू करेगी।
ऑस्ट्रेलिया पाकिस्तान को इतना हल्का समझ रहा है या उनको अपने नौजवान क्रिकेटर्स पर भरोसा है या पाकिस्तान के साथ ये मजाक चलता है। उन्होंने वनडे सीरीज़ में जो खिलाड़ी शामिल थे उनमें से पांच मजीद चेंज कर रहे हैं। वो अनाउंस कर दिया ऑफिशियली अनाउंस के तीसरे वनडे मैच के लिए ये पांच खिलाड़ी नहीं होंगे। मैं नाम आपको बताता हूँ, बड़े मेन मेन नाम है। और वजह उन्होंने बताई है कि हमने भारत के खिलाफ जो बॉर्डर गावस्कर सीरीज़ खेलनी है इसलिए हम उनकी तैयारी में हैं और हम नहीं खेलेंगे। और मिचेल मार्श पहले नहीं थे, जो कि मुझे लगता है कि उनका एक अहम खिलाड़ी है, वो पहले ही नहीं थे। अब उन्होंने कप्तान भी चेंज कर दिया, टी ट्वेंटी का भी चेंज कर दिया और उनका मेन कंसर्न है कि भारत के खिलाफ बॉर्डर गावस्कर सीरीज़ हमने खेलनी है, वो हमने कैसे जीतनी है, इसलिए सारा तैयारी उधर की तरफ जाएगी। तो पाकिस्तान के बॉलिंग अटैक को खेलना क्या उनकी बॉर्डर गावस्कर सीरीज़ की तैयारी नहीं है? मतलब नसीम, शाहीन, हारिस, हसनैन, आमिर जमाल, ये हमारे पांच अहम बॉलर हैं यार। आप उनको उनके खिलाफ खेल के अपने बल्लेबाजों को तैयारी नहीं समझते? या आपका फ़र्ज़ किया पैट कमिंस या मिचेल स्टार्क बॉलिंग कर रहा हो हमारे बल्लेबाजों को, तो ये उनकी तैयारी नहीं होगी? अब वो बॉर्डर गावस्कर सीरीज़ को इतना सीरियस ले रहे हैं और जो सीरीज़ खेल रहे हैं उसको इतना वो हल्का ले रहे हैं। उन्होंने कहा यार पाकिस्तान की टीम है, ये बच्चे डालो, बच्चे डाल दिए उन्होंने, उनका इनके साथ खेलें आप मेन। अब ये मुझे क्या फील होता है कि जब हमारे यहाँ कोई खेलने आता है तब भी वो बी सी डी लेवल की टीम भेज देता है, हम खेलने गए हैं तब भी वो ये कर रहे हैं। साफ है कि भाई आप जीत के दिखाइए, इनकी बड़ी टीम को हराइए, जीत के दिखाइए ताकि वो आपको भी सीरियस लें। आप देखें ना, न्यूजीलैंड की टीम पाकिस्तान में आई थी जब IPL चल रहा था, वो ना केन विलियमसन था, ना टीम सऊदी था, ना बोल्ट था, ना उनके कोई रचिन रविंद्रा था, कोई मेन प्लेयर नहीं था, फिर भी हमसे हम हमसे सीरीज नहीं जीती गई थी। हम उधर जाएं और वो फिर अपनी बी टीम खिला दें, वो कहें हम हमारी ये टीम तो आपको घर में चारों शाने चित्त करके गई है, तो अब हमारे घर में आए हैं तो हम तो अपनी बीसी लेवल की टीम खिलाएंगे। तो अब क्या मतलब क्या कह सकते हैं आप? या तो आप भी अपने जूनियर लड़के डालिए और उनको हरा के दिखाइए उनकी मेन टीम को। आपको याद है ना, एक दो बार हमारे शादाब खान और एक दो और खिलाड़ी बोले थे, उन्होंने बोला कि ये बीसी लेवल की टीम हरा सकती है किसी भी बड़ी टीम को, जितने भी बड़े देश की टीम है। हमारी तो मेन टीम ही नहीं हरा पा रही है। ये एक बहुत बड़ा एक एक है, मुझे लगता है कि वो अपने तौर पे कह सकते हैं कि बॉर्डर गावस्कर सीरीज़ की तैयारी कर रहे हैं। इससे वैसे पहले जब उन्होंने टी ट्वेंटी टीम अनाउंस की थी तब भी उन्होंने कहा था कि बॉर्डर गावस्कर की तैयारी की वजह से हम अपने मेन दो चार क्रिकेटर को रेस्ट देंगे, मगर वनडे टीम उन्होंने ये अनाउंस की थी। अब उसमें भी चेंज कर रहे हैं। साफ है उनको दिख गया कि पाकिस्तान के साथ ये जो लड़के हैं ना नए वाले, ये भी काफ़ी हैं, हम अपनी मेन स्ट्रेंथ को क्यों खपाएं, ये मेन स्ट्रेंथ खेलेगी इंडिया के खिलाफ जब बॉर्डर गावस्कर पाँच टेस्ट मैचेस की सीरीज़ होगी तो उनके खिलाफ खेलेगी। अब इंडिया इसको सीरीज ले क्या ले, मतलब इंडिया का भी सिचुएशन थोड़ी सी गड़बड़ हुई हुई है कि वो भी अपने तीन मैचेस हार के न्यूजीलैंड में अपने घर में हारे हैं, वो ऑस्ट्रेलिया की तरफ जाएंगे। उस ऑस्ट्रेलिया की तरफ जहां पर वो ऑलरेडी तीन जो हैं वो दो दफ़ा सीरीज जीत चुके हैं और ये हैट्रिक होगी अगर वो जीत जाते हैं, और एशिया की पहली टीम है जिसने ऑस्ट्रेलिया को ऑस्ट्रेलिया के अंदर हराया है, तो उनका उनके लिए भी कड़ा चैलेंज ज़रूर होगा। सोचिए कि ऑस्ट्रेलिया की टीम में अगर दो अहम ताकत देखी जाए, एक उनके पैट कमिंस स्टार्क हैं और बैटिंग में देखा जाए तो स्टीव स्मिथ और लुबिशाइन हैं, और पांचवा हम खिलाड़ी शामिल कर लें वो हैं हेजलवुड। ये पांच क्रिकेटर आउट हो रहे हैं पाकिस्तान के खिलाफ सीरीज से। तीसरे वनडे मैच में आपको ये नज़र नहीं आएंगे, उनकी जगह पे पांच नए नाम दिए हैं। उन्होंने बोला कि ये नाम खेलेंगे इनकी जगह पर, और ऑलमोस्ट वो उनकी वनडे टीम का उस तरह से हिस्सा नहीं रहते हैं। और पांच चेंजेस उस टीम में हो रही हैं जिसमें ऑलरेडी दो तीन चेंजेस पहले ही थी, यानी जो पाकिस्तान के खिलाफ पहला वनडे मैच जिन्होंने खेला था उसमें भी दो चार चेंजेस थी, वो भी उनकी वर्ल्ड चैंपियन टीम नहीं थी। और अब मजीद पांच चेंजेस कर दी, कुल मिला के आठ नौ चेंजेस बनती हैं ऑस्ट्रेलिया की वर्ल्ड चैंपियन टीम में से। और अब पाकिस्तान के पास सुनहरी मौका है कि आप ऑस्ट्रेलिया को पकड़ें, उनको वनडे सीरीज हराएं। वो ऑस्ट्रेलिया जिनके खिलाफ हम लंबे टाइम पीरियड से वनडे सीरीज नहीं जीते हैं ऑस्ट्रेलिया के अंदर, खासकर लास्ट टाइम जो जीते हैं, जो मुझे याद पड़ता है शोएब अख्तर जब खेले थे उस वक्त जीते हैं हम, शायद रिकी पॉन्टिंग की वो टीम थी जिसको हमने हराया था। उसके बाद एक लंबा टाइम।
ऑस्ट्रेलिया ने दिखा दिया है कि इंडिया क्या है और पाकिस्तान क्या है, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया ने यहाँ पर सबसे अच्छे पांच प्लेयर को उन्होंने रेस्ट पर रख दिया, जो पाकिस्तान के साथ वो सीरीज खेल रहे थे। वहाँ पर पहले मैच में तो खिलाया, लेकिन दूसरे मैच में यहाँ पर रेस्ट पर रख दिया। ये रेस्ट पर रखने का कारण यह था कि इंडिया के साथ बहुत ही जल्दी उनका टेस्ट सीरीज चलने वाला, उसके लिए यहाँ पर पांच अच्छे प्लेयर को रेस्ट पर रख दिया है। इसी बात को लेकर पाकिस्तानी मीडिया पर भड़क गए। आपको क्या कहना है जरूर comment में बताइए, और ऐसे मज़ेदार वीडियो के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करिए और इस वीडियो को लाइक और शेयर भी जरूर करिएगा।